So hello everyone, science MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप यहाँ पर ऑफिशियली न्यूज़ देख पा रहे होंगे, नर्सिंग क्षेत्र में बहुत बड़ा बदलाव होने जा रहा है। केंद्र सरकार की ओर से ये अपडेट यहाँ पे जारी हो चुका है और 60 सालों का रिकॉर्ड यहाँ पे टूटने वाला है। ये देखिए, 60 वर्षों से कार्य कर रही इंडियन नर्सिंग काउंसिलिंग भंग हो जाएगी और नई काउंसलिंग आप लोगों के लिए काम करने वाली है। तो यहाँ पर क्या इनका अपडेट है वो देख लो आप। यहाँ पर एक्सपर्ट का कहना है कि ये नर्सिंग वालों के लिए फ़ायदेमंद रहने वाली है। तो चलिए, यहाँ पर इन्होंने मेंशन किया है कि नर्सिंग संस्थान होंगे नए राष्ट्रीय आयोग के अधीन। नर्सिंग शिक्षा में एकरूपता के लिए एनएमसी की तर्ज पर एनएनएमसी। और यहाँ पर विस्तार से भी देख लेते हैं। केंद्र सरकार की ओर से राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग एनएमसी की तर्ज पर राष्ट्रीय नर्सिंग मिडवाइफरी आयोग एनएनएमसी के गठन की प्रक्रिया तेज कर दी है। इसके बाद पूरे देश में नर्सिंग शिक्षा में एकरूपता आने की संभावना है और आयोग गठित होने के बाद पूरे देश में यहाँ पे सभी नर्सिंग संस्थानों के यहाँ पे पाठ्यक्रम में भी बदलाव होने वाला है। अब यहाँ पर देख लो, इससे आपको फ़ायदा होने वाला है, ये कहना है यहाँ पे एक्सपर्ट का। आयोग का बिल पिछले संसद सत्र में पारित हो चुका है। आयोग की ओर से नर्सिंग संस्थानों, नर्सिंग शिक्षा के लिए एक समान नीति दिशा निर्देश लागू होने से नर्सिंग विद्यार्थियों को राहत मिलेगी। और यहाँ पर ये देखो आप, ये वाला, ये देखिए, 60 वर्षों से कार्य कर रही आईएनसी भंग हो जाएगी। अभी आपने देखा होगा कि पूरा ऑर्डर आईएनसी का रहता था कि कैसे क्या करवाना है, सारे ऑर्डर आईएनसी के फॉलो करने होते थे राजस्थान वालों को, यूपी वालों को, एमपी वालों को, बिहार वालों को, दिल्ली वालों को, है ना, ऑल इंडिया वालों को। अब यहाँ पर क्या होने वाला है वो देखो। काउंसलिंग के माध्यम से मान्यता प्राप्त नर्सिंग संस्थान राष्ट्रीय आयोग के अधीन हो जाएंगे। राज्य में भी राजस्थान नर्सिंग काउंसलिंग की जगह राज्य नर्सिंग और मिडवाइफरी आयोग होगा। इसी प्रकार यूपी में अलग हो जाएगा, एमपी में अलग हो जाएगा। बट इनका कहना है कि इससे विद्यार्थियों को राहत मिलेगी। तो आप क्या चाहते हो, क्योंकि आप भी भारत के एक नागरिक हो, तो क्या ये लागू होना चाहिए या लागू नहीं होना चाहिए? आपका ओपिनियन आप बता सकते हो, क्योंकि ये केंद्र सरकार का आदेश है। अगर लागू हो गया तो फिर हमेशा के लिए लागू हो जाएगा, बट अभी प्रेजेंट टाइम पे आप अपना ओपिनियन बता सकते हो। टेलीग्राम पे डाल देंगे पूरा अपडेट, ये इसमें पूरा मेंशन किया हुआ है कि क्या-क्या इसमें बदलाव रहने वाला है। बाकी एक्सपर्ट का तो यही कहना है कि नर्सिंग विद्यार्थियों को राहत मिलेगी। तो आप क्या चाहते हो इसके बारे में आपका ओपिनियन शेयर करें।